तो चलिए पिछले वीडियो में आमने देखा था सनाप्स के बारे में अब हम बात करेंगे एक्चुल चाप्टर जो है हमारा इसमें एंट्री करेंगे तो चलू बढ़ते हैं तो चलिए नर्वस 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 नर् Central Nervous System, Peripheral Nervous System and Autonomous Nervous System तो चिने हम स्टार्ट करेंगे Central Nervous System से कि Central Nervous System में क्या होता है और किस तरह से हमें उसको एक्सिर्म करना है और क्या क्या चीज़े नीट के लिए बहुत इंपॉर्टन है So I am going to start with the part called as CNS तो मुच्छों CNS क्या होता है What is the full form? That is Central Nervous System क्यों बोलेंगे Central Nervous System क्योंकि यह सब सिस्टेम है आवारे बाडी के तो यह कुर्स सेंटर में है देखिए, एक्जाम्पल की तोर पर आपको आपको बताना चाहूंगा Yes, जो भी सिस्टेम हमारा है यह पर आपको बताना चाहूंगा यह हो गया ब्रेंट ठीक है और यह नीचे जाएगा Spinal Cord तो यह जो दो स्ट्रॉक्चर आपको दिख रहा है This is called brain and this is called Spinal Cord ठीक है? तो यह ब्रेंट और Spinal Cord देखिए, पुला बडी की सेंटर में है So it is present in Central Axis of the Body Hence it is called Central Nervous System क्योंकि वो बॉडी के Central Axis में Brain और Spinal Cord तो हम इसमें पढ़ेगे Brain और Spinal Cord तो उसके पहले मुझे एक चीज़ इसने बताना बहुत दर्ली में समझूँगा जो CNS में हमारे लिए दोनों जगा पर important है पर च्छों हमारा चाप्टर चल रहा है Neural Control ठीक है यह 12th का बायो का हमारा चाप्टर है तो प्लीज आप सब इस चीज़ को द्रह साब अच्छे से समझ के चलेगा तो चलो अगर हम बात करेंगा CNS के बारे में CNS में सबसे बढ़ी चीज मुझे आपके पतानी है That is known as Meninges Yes, Meninges क्या होता है हमें दो पार्ट याप आप अचका अगर कवर करने Meninges and Cerebral Spinal Fluid What is Meninges? The protective covering of the brain and spinal cord is called as Meninges तो बच्छे यहां पे वापस में वैसे ही डाइगर बनाऊंगा यह रिखे ब्रेन है और यह जो है नीचे इलोंगेटर सा structure 45 cm लेंट और स्ट्रॉक्चर ब्रेन होगा और स्ट्रॉक्चर तो यह ब्रेन और स्ट्रॉक्चर पूरा का फूरा एक प्रोटेक्टिव कवरीं से उसको कवरीं का किया जाएगा प्रोटेक्टिव किया जाएगा तो यह रेड कार का मैंने कवरीं माया जो यह होता है Meninges So what is called Meninges? The protective covering of the brain and spinal cord This is nothing but brain और यह हो गया का लंबा वाला structure Chord So the protective covering of the brain and spinal cord is called what? Meninges This is not only the definition but उसका कुछ पार से कुछ प्रमिशल से वो भी हमें Meninges के पढ़ना प्लेगा इस तरह से Meninges समारे बारे में होता है तो चलो आगे चलते है Meninges का कुछ layers होता है There are three layers of the Meninges तो यहाँ पर हम क्या करेंगे बच्छों diagram बनाने की कोशिश करेंगे उस diagram में हम एक बात करेंगे कै कैसे यह हम यह maintain करना पड़ेगा तो चलो Meninges के ती layer में आपने होंगा चलो Outermost layer is called as Duramater The middle layer is called जो उसके बीच का layer है उसको मैं बुरूंगा Arachnoid matter और जो innermost layer होगा उसको बोला जाता है Pyamater तो बच्छों यह जब तर्म है Duramater की बोलेंगे Arachnoid matter की बोलेंगे इस सब चीजों के बारेंगे आप एक्सेंद करेंगे So when it is consist of 3 contactive layers Outermost Duramater Middle Arachnoid matter Innermost is called Pyrametal तो चलो डाइगा मैं इसको थोड़ा समझ देखेंगे तो यहाँ पे यह जो structure है बच्छों यह समझ देखेंगे ब्रेन का structure है यह पूरा एर्या ब्रेन का होगा तो यह जो ब्रेन के कुछ areas आपको दिखते हैं इनको हम सलकाई और गायराई इस तरह से भी नाम देते हैं But roughly आप समझ देखेंगे इस ब्रेन का layer इस ब्रेन का कोटेक्स ब्रेन का matter तो इनर्मोस्ट कवरिंग इस जो इसका इनर्मोस्ट कवरिंग रहेगा वह संबज़िए मैं इस तरह से बना दिया जो रेड वाला मैंने इनर्मोस्ट को रहेगे What is this inner most covering call this बच्छो इसको मैंने जान गुछ के रेड कर अद में बनाया है इसको मैं बनाँगा pyrameter तो pyrameter क्या होता है यह inner most होता है जो ब्रेन के surface को कवर कर देगा ठीक है उसे के ऊपर का लेयर जो होगा बच्छो यह देखो मैं अलग कलर में बनेया यह जो दूसरा लेयर होगा यह भी बड़ा इंट्रस्टीन लेयर होगा इस पर्टिकुलर लेयर is known as arachnoid matter बच्चे जो अरक्राइड मैतर है बड़ा इंट्रस्टीन सा होता है इसको इसको इस तरह से हम नहीं बना सकते हैं जो एक आदर बहाली की कोशिश लोगा इसलिए है कि आपको इस तारा से वाहिन दिखाई देते हैसे लेग्स होते है तो इसता से मिह समझाने के लिए तुरदेसा और आपके रहाएं खोता है यह देखें जाओ बोस्त मैं इना परका है जो यह होना जिए दिवरा मैंटर स्थीजसे किसा एक इस पार इस सपाईटर बेबगे जरीशिते आपको दिख्राएं इसको दिख्राइं, इसको दिख्राों उनके ए। नो परई है आपको तर ना रोत भीड़ा में बने है जिए ने हीए पोलत रोलत है ओप दूरामेटल प्वाई है तवन तवे तक भादी इसके में जाब लगों सको दिरा मैं के गों गया एक लूख लोग हम प्रड़ वें लेव लगश फाट इसकाल अरफिटा प्रड़ स्टम्हिंटर इसमें ब्लूर सब्लाइ चागा वह ठीड़ में टेन को था है वो मेतर क हाते हो, पार 轉माटर होते हो, पार मेटर होता है, right So there are three matters, डुरा मेटर, अर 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 आ पार मेटर, वादर को वादिर। So why डुरा मेटर? Because it is durable, it is durable and it is tough and harder and protective. It is अरेच़। आर मेटर, why? Because it forms a spider-we弔-like structure, आरेचो यह होते, इंसक्ता में होते बने बने बनाया, so which covers the surface of the brain and spanel is biomater, which is a very black structure is a retronome matter, which is durable, tough matter is what? Devra matter, समझ गे बनाबद से, तो इसको matter word कहा से आ गया, बच्छे, matter word का भी बहुत इंटरस्टिं सा बात है, आपको कोई ने बता हैगा, आपको मेरे से सुनना पड़ेगा, what exactly this matter means, तो बच्छे, matter का actual अगर मतलब दिखाना जाएगा, तो इसका मतलब मदर होता है, ठीके, तो देखिए, यह जो आप rare color का structure दिख लेए, this is nothing but meninges, ठीके, यह meninges है, और इस meninges को, आप अगर देखेंगे, इस brain और spinal cord को, एक मदर के जैसा इसने, उसने protect करके रखा है, तो it protects the brain and spinal cord, just like mother protects a child, उसी तरह से इसने matter का कि स्तमल यापई पर किया जाता है, हमेशे, रिके, लगे हैं, आपके लिमार चाहे आपने पूच ना चाहे ये, आपने पूच ना चाहे, तो आपके ने मामानी पावना चेоп पूच ना है, तो, तो आपकी इसने जिएन विस बैस ऱ आपको आने वाले, यह आपको समझना पड़ेगा, right? So, Meninges, what is Meninges? The protective covering of the brain and spinal cord, what is called Meninges? It consists of three layers, durameter, arachnometer, parameter, outer is durameter, durable, tough रहेगा, ठीक है? इसे में एक बहुत interesting सा question आपको पूचा जाता है, यहां में कुछ space आपको मिलती है, यह जो space है, बच्चो, these space is called sub-dural space, इसको क्या बोला जाता है? Sub-dural space, simple सी बात है, durameter के नीचे, इसको sub-dural space बोलेंगे, इसमें fibrous connective tissues होता है, ठीक है? इसमें fibrous connective tissues होता है, sub-dural space के अंदर, यह वारा sub-dural space, उसी तरह, यहां पे एक space आपको मिलेगा, आपको मिलेगें नीचे, इसको बोला जाता है, sub-dural space, बच्च, sub-dural space में, CSF होता है, इसको सब-dural space होता है, एक वेंटरीकल होता है, इसको फोर्थ वेंटरीकल उता है, उसके एक अंदरीकल होता है, इसको बोला जाता है, अच्च, medanjutरीकल वेंटर काशन, इसको बोलेगें, जो सबस्क्राइब करन थे, बच्च, अब कभी कभी ये मेनिचिस का इंफेक्शन हो जाता है, उसे हम मेनिचिस बोलते है, ये बैक्चरियाल इंफेक्शन होता है, तीक है, इसको हम मेनिचिस बोलता है, अगर पूछेंगे, what is meningitis? कभी भी आद रखेंगे यह term, IPIS, अगर ऐसा term आपके सामने है बच्छो, it means inflammation, इसका मतलब क्या होता है? inflammation, IT, IS का मतलब यह आपके हमें शनर रखेंगे, क्या होता है? क्यों क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो जो था, मैंना आपके एक्समेंड करके दिया, यह अरत लाइट जो होता है, उसके लिए सा स्ट्रॉक्चर रिट है, इसके लिए उसको अरेट मैटर जमने बोला था, तो चल्ब यहाँ पर हम दूसरा topic देखें के CNS में, इसको मैं रहूँ इसको CSF के नाम से जानते हैं, तो सिंपल सी बात है, वोली CSF, Cerebral Spinal Pune, कहां कहा पर होगा, Cerebral में होगा, Cerebral में होता है, Vendricles के अंदर, दूसरा कहा है, Spinal Cord में कहां पर होगा, Central Canal के अंदर, तो इसका मतलब दो जगा पर आपको CSF मिलता है, एक Brain में, एक Spinal Cord में, Brain में कहा कहा है, Vendricles में, Spinal Cord में कहा है, Central Canal में, इसका मतलब अगर हम यहां पर लिखेंगे, तो यहां पर हम लिखेंगे, Position, तो चलो, Position आपको कहा कहा मिलगे, चलो, CSF कहा कहा मिलेगा, आपको Occurrence, तो चलो, Position के आपको कहा मिलेगा, Vendricles of Brain में, ठीक है, बच्छो, Brain के अंदर, तीन Ventricles होता है, पड़ेंगे, एक होता है, Lateral Ventricles, एक होता है, Third Ventricles, एक होता है, Fourth Ventricles, एक Position हो गया, Position No.1, Position No.2 कहां पर मिलेगा, Central Canal, किसका बच्छो, Central Canal, Spinal Cord का, और Position No.3 में लिखोंगा, सब Arachanoid Space में, आपको CSF मिलेगा, There are three positions where you find the CSF, Ventricles of the Brain, there are three Ventricles in the Brain, Lateral Ventricles, Third Ventricles, Fourth Ventricles, There is a Central Curl in the Spinal Cord, यहापे भी आपको मिल जाएगा, and सब Arachanoid Space में भी आपको CSF मिलेगा, यह उसका अकरण से कहां पर मिल साएगा, तीक है, दूसरा पॉइंट में यहापे इखना चाहोंगा, इसका Volume कितना होता है, इसका Fluid, Very Clear Fluid, Just Like Plasma of the Blood, Except, Except Proteins, Except Proteins, Except Proteins, जो Plasma Proteins होते हैं, इसमें काम होते हैं, इतना है याद रखेंगे, बट अदर्वाइस, It is Very Clear Fluid, Just Like the Plasma of the Blood, Except the Plasma Proteins, ठीक है, Except Plasma Proteins, जो इसमें नहीं रहेंगे, बहुत ही ट्रांस्परान, इतना Clear Fluid आपने आस तक कहीं नहीं देखा होग जो CSF दो बहुत सारा, जो brain और spinal cord का injuries होता है, इसमें डॉक्तर लोग क्या करते हैं, CSF का हमें, मतलब investigation करना होता है, इससे भी है, CSF को लेना पड़ता है, उसको pathologically diagnose करने के विए, तो आप देखें कि तो इतना transparent and clear fluid CSF हमारे body के अंदर होता है, तो चले इसमें हम देखेंग CSF exactly कैसे located होता है, मैं बात कर रहा हूँ, CSF की कोई confusion मुझे नहीं चाहिए, I am talking about CSF, यहाँ पे मैं डाइग्राम बनाऊंगा बच्छो, प्लीज अच्छे से ध्यान रखना है, यह जो मैंने डाइग्राम बनाया है, यहाँ ब्रेन है, ब्रेन का uppermost part है, यहाँ ब्रेन का कर जाएगा, इस spinal cord में ठीके, यह continue कर गया, इस तरह से मने इंटाइगा, यहाँ पे बनाया है, यहाँ पे देखिए, कुछ ओपनिंग्स मुझे बनाना है, यह बहुत इंपोर्टन सी बात है, तो यहाँ पे देखिए, कुछ ओपनिंग्स मैंने बना दिया है, यह एक ओपन इस przeci mmico, यह बहुत बेगिंगे, यह रहाँ डेल है, यह बहुत बात है शच्चाहरे स बात है, यह लेत करेतल सानी है, बेहुत बहुत तो चलो इसमें क्या चीज मुझे करना है इसमें जब दो चीज आपको याद के दिखते हैं और आपको अच्छे से समझने के लिए मैं कुछ याद के लिगने की कोशिच कुन होगा इसको दो पार्ट में डिवाइड कर सकतो राइट और लेफ्ट पार्ट में चीज परफ़ते है शुक को यह था पार्ट में अबना है यह दे परफॉर्ड में कोमरा को करणा है यह पूरे structure को मैंने cover करना है जो रेर्टर का मैंने structure हो जो यह क्या है? इस लखी बडे मेनिजिस ठीक है? यह रेर्टर का जो मैंने बना दिया अब कि सामने यह जो पार्ट है मैने जिसका तीलो का तीलो लेयर यह हो सकता है, राइट? जो चलो, the first and second ventricle togetherly called as, इसको तरह अलग कलर में रिखुँगा first and second ventricle togetherly called as lateral ventricle believe me इस पे जरूर एक निट का कॉस्चन आपको पूचा जाता है lateral ventricle होता है lateral ventricle is also called यह बहुत इंप्रेस्टिं बात है is also called tarasyn पाच यह जो होता है C O E L C लो होता है इसका मतलब होता है Cavity, कभी भी नहीं होनियेगा it's a seal, कभी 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 कुछ बच्चा अलग कर देंगे seal होता है Cavity, so this is lateral ventricle first and second विराके अपका lateral ventricle और दोनों के बीच में जो आपने opening देखिए, यह देखिए यह opening होगी interventricular forament इसको में लिखोंगा interventricular forament तो lateral ventricle सामें जाना है third ventricle लिए जो opening के बच्चों this is called as forament Mondro MC के उसके लिए बहुत important is this is very essential for heat इन heat के लिए आपको जरूरी आप रखना है यह forament Mondro होता है यह दोनों के मेला के कौन सा है बच्चो? lateral इसको क्या बनेंगे? paracil p-a-r-a-c-o-e-l paracil lateral ventricle यह forament Mondro होता यह कौन सा है बच्चोंगा? third ventricle this is third ventricle third ventricle को दूस्तरा एक नाम होता है बच्चो third ventricle is also called as diocene इसको क्या रखेंगे? diocene b-nate के लिए कहते बच्चोंगा this third ventricle where is found in diencephalon यह आपको कहा मिलेगा diencephalon में third ventricle यह पूरा third ventricle right इसके बाद third to fourth का connection का है lateral to third का connection का है फुरा में मोह नो third to fourth का connection है बच्ची यह वाला यह जो connection है this particular connection is known as cerabral or you can see aquaduct aquaduct bereens AQUADUCT साल्यस yes cerebral aquaduct इस सिर्भा लुकड बोरा जाय जाएा और यह जो होता है this is nothing but fourth ventricle please組 yourself in NG इस जगा बननाब जै यह आपिने जी this fourth venture तो बहुता है, तूसरा है डायोसील, दीसरा है मेता सिल, और यह जो स्पाइनल काड़ का आगे कंटीनी हो गया, यह रहेगा का Central Canada किसको माईलो सीद्व बढ़ा जाता है एक माईलो से पड़ा ब्रिकवार यह हो गया हमारा पूरा सीए सेफ का पूजिशन यहां पर CSF है यहां से से सिए सिद्व जाएगा थर्ड मेंटिकर में थर्ड से जाएगा फॉर्द मेंटिकर में फॉर्थ से जाएगा से जा सकता है सब अड़नोड स्पेस में उच्छा यहां तीन ओपनिंग मैंने आप लिखे लिए आपसको द्यान से देख लेगा यह तीन ओपनिंग जो है वो हता है फोरमेन लश्का है यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे इसको सिक्रिट करेवनी चीज़ कोंसे होते हैं होता है यह उसको बोला जाता है एंटेरियर से अटेयर को रेख लाक्से पर फागें यहां पर पर अपने निया के लिये यह पहते जाधा इपूर्न पारम है डीट के-डीए यह अफिर आपका अपका अव्क तो सेरी ब्रव के अंदर CSF कहां से बनता है यह बनता है अंटेरियर कोरोड फ्लक्स से ठीक है और यहां पर दखिए मेडिला के अंदर भी एक चीज़ पाहिए जाती है उसको बोलते हैं पोस्तेहर को रोईड फ्लक्स से लगता है पोस्तेょल और भी आंसे बनता है बढरेश जाते हैं तो प्लीज आप डाइग्राउंग को अच्छे से देखने की कोशिश करिए तो आपको समझ भाएगा एक्जाप्ली यह सब चीज कहा से सिक्रिट हमादी हो रही है ठीक है यह स्ट्रक्टर में बनाते हैं एक बार डिवाइस का रहा है वह इसके प्लाज्मा फॉक्टिंस काम है वरी प्रांस्परेंट अंख्लीर के बारे हम बात करें कहा कहा से बनता है आपको पता है अभी यह फ्लक्स का है हम आगे बीडिये में पताएंगे इपंडर्म सेट्स प्स्पाइबर कॉर्ट इसका सर्कुलिशन कैसे है लाटर टू थर्ट फॉर्ट अक्वाडर्ट फॉर्ट फॉर्ट टू आगे जो जाता है वो इस तीदासिवा सेंट्रिकन में च तो मैंने हाँ पे CSF का पोजिशन बता दिया, source of secretion बता दिया, वो CSF कैसे सर्कुलेट होता है वो भी मैं आपको बता चल गया है अभी आखरी में पढ़ेंगे CSF का पंचिन का है simple से वारते बच्चा हमारे brain के अंदर एक syस्टीम नहीं हो सकता, lymphatic system हम जिसको बहते हैं, तो lymphatic system के बच्चा अलावा जो brain के अंदर, अवारे nervous system के अंदर शो system है वो होता है CSM, क्याद रखना, as the brain and spinal cord is devoid of lymphatic system, its work is provided to the cerebrospinal fluid, यह CSM जो है, nutrition भी क्या रही किलेगा, excretory material भी क्या रही किलेगा, respiratory gases भी क्या रही किलेगा, so transport of excretory material, transport of nutrients, transport of excretory material, चार फंक्शन हीगा, पहरा फंक्शन था, it functions like a lymphatic system, protection का आमारा काम करता है, सक्सी important चीज आमारी यह होती ही, ठीके, not only that, CSM also maintains pressure within the brain, पच्चो जो intracranial pressure होता है, अब ब्रेन का प्रेशर होता है, उसको maintain करने का काम भी CSM करेंगे, not only that, as a fluid, it prevents desiccation of the brain, तो brain को dry नहीं होने जगा, उसका desiccation को prevent करेंगे, एक fluid उसको provide करेंगे, हम बोल सकते हैं कि brain को बच्चो, solid structure भी है, brain and spinal cord, वो hollow structure है, उसके अंदर जो hollow part है, वो क्या है, ventricles है और central canal है, और उस hollow part क्या बढ़ा बढ़ा है, cerebral spinal fluid बढ़ा है, तो क्या functions होगे बच्चो, lymphatic system का का काम करेंगे, nutrition का काम करेंगे, respiratory gases carry करेंगे, excretory substance को लेके जाएंगे, pressure maintain करेंगे, और brain cells को dry नहीं होने देंगे, और cranial pressure को maintain करेंगे, यह होता है functions of CSF, कभी-कभी बच्चों CSF का quantity जादा हो जाते हैं, बहुत सारे बच्चों में, ऐसे condition को हम लोग, hydrocephalon बोलते हैं, ऐसे condition है hydrocephalon बोला जाता है, hydrocephalon तो यह hydrocephalon के अंदर, brain में बहुत जादा पानी हो जाता है, मझब स्थिये से बोला जाता है, तो इस परासे बहुत से नए बच्चे जो, new one babies होते हैं, उनमें अगर ऐसा कुछ प्रब्रेम तो, बहुत बढ़ा सा लाग जैसा head sizes हो जाता है, उस condition हो है hydrocephalon बोला करते हैं, hydrocephalon भी हम बोला करते हैं, तो कभी-कभी डॉक्तर लोग को अपरेट करके, वो CSF को peritonum के अंदर या पे डाल देते हैं, वो आलग सी बात हैं, उस सर्जरी में, मेडिसिम में, अब जैके पढ़ने वाले हैं, ये चीज़ हमें दिमाग में रखना है, इस वाज अबाउट दो, मेनिंजिस और CSF, आज हमने दो टॉपिक इस वीडियो में कवर करें, मेनिंजिस और CSF बच्चों, अभी भी मुझे आपका response इतना अचा नहीं लग रहा है, आपको बताने की कोशिश करूँगा, सामल देने से से बए से मैंने मेरे रिपिटर बच्चे हैं, जो एक्जाम वे बच्चे उनके लिए भी मैंने crash को सभी अभी स्टार्ट किया है, human physiology मैंने वापे स्टार्ट किया, तो प्लीज उन वीडियोज को भी लाइक किजिए, शेयर किजिए अपने दोस्तिक मेंस कहीं भी हो, उनके पाश शेयर किजिए और मेरे नंबर भी आपके पास किए, इसमें कमेंट भी ज़रूर किजिए, थैंकिवरी मैंस,